तो दोस्तों नमस्कार और स्वागत है Study Circle पे। और बात कर रहे हैं हम भारतीय इतिहास पर आधारित प्रश्नों के सेट पर। और यहाँ पे हम बात करेंगे बौद्ध धर्म और शैव धर्म, शाक्त धर्म, इनसे संबंधित जो सवाल का सेट है उन पर। तो शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर एक से। प्रश्न नंबर एक है कि बौद्ध धर्म ग्रंथों के संदर्भ में कौन सा सत्य है। चार विकल्प दिए गए हैं। पहला है कि विनय पटिक, इसमें बौद्ध भिक्षुओं और भिक्षुणियों हेतु आचरण के नियम हैं। बी विकल्प है कि सुत्त पिटक, इसमें बुद्ध द्वारा दिए गए छोटे बड़े प्रवचन हैं। और अभिधम्म पिटक, इसमें बुद्ध की शिक्षाओं का दार्शनिक विवेचन एवं आध्यात्मिक विचार है। हमको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा क्योंकि उपरोक्त तीनों कथन सच हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक का सही विकल्प डी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। तो क्वेश्चन नंबर दो है कि सुत्त पिटक के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। पहला है कि सुत्त पिटक पांच निकायों, जिसमें दीर्घ निकाय, मध्यम निकाय, अंगुत्तर निकाय, संयुक्त निकाय और खुद्दक निकाय में विभाजित है। तो ये कथन सत्य है। और बी विकल्प है कि इसमें चौबीस, थर्टी फोर यानी कि चौंतीस दीर्घाकार सूक्त हैं, जिनमें महापरि निब्बान सूक्त प्रमुख है। तो ये भी सच है। और जातक में बुद्ध पद प्राप्त होने से पूर्व बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित पूर्व जन्म से संबंधित लगभग 550 कथाओं को संकलित संकलित किया गया है। तो ये भी कथन सही है। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। क्वेश्चन नंबर तीन है कि हीनयान संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। पहला है कि हीनयान को श्रावक यान भी कहते हैं, जो जीवन के क्लेश से ग्रस्त होकर निर्वाण पथ पर अग्रसर होता है। बी विकल्प है कि हीनयान का आदर्श अरहत पद प्राप्त करना था। जो व्यक्ति अपनी साधना से निर्वाण प्राप्त करते हैं उन्हें अरहत करते हैं और निर्वाण के बाद उनका पुनर्जन्म नहीं होता। सी विकल्प है कि हीनयान में मांस खाना वर्जित है। तो यहाँ पे तीनों कथन सही हैं, तो इसका सही विकल्प हो जाएगा डी, यानी कि उपरोक्त सभी। अब क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर चार है कि महायान के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। पहला है कि महायानवादियों ने बोधिसत्वों में से एक नए विश्वास को जन्म दिया। बी विकल्प है कि अनेक बोधि बोधिसत्वों ने भक्तों से विश्वास और निष्ठा की कामना की। और विकल्प सी है कि बुद्ध को देवत्व प्रदान कर दिया गया एवं बुद्ध की मूर्ति पूजा प्रारंभ हो गई। उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सभी कथन सही हैं महायान से संबंधित, तो इसका सही विकल्प डी हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच का। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है हीनयान के संप्रदाय सौत्रांत्रिक के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? पहला है कि सौत्रांत्रिक चित्त और बाह्य जगत दोनों की सत्ता में विश्वास करते हैं, किंतु यह नहीं मानते कि वस्तुओं का ज्ञान प्रत्यक्ष रूप से होता है। और विकल्प भी है कि ज्ञान दीपक के समान अपने को स्वतः प्रकाशित करता है। और सी विकल्प है कि मन में बाह्य वस्तुओं के आकार बनते हैं जो हमें बाह्य सत्ता का बोध कराते हैं। तो ये तीनों कथन सही हैं, तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। तो क्वेश्चन नंबर छः है कि द्वितीय बौद्ध संगीति के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो पहला कथन है कि महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण के सौ वर्ष पश्चात यानी कि दो सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में कालाशोक के समय में आयोजित की गई, सत्य कथन है ये। और बी विकल्प है कि इस संगीति में बौद्ध भिक्षुओं में मतभेद हो गया जिसका कारण आरामदायक जीवन को लेकर था, और जो लोग इस परिवर्तन के पक्ष में थे वे महासांधिक या सर्वास्तिवादी कहलाए। तो ये भी सही है। और विकल्प सी है कि जो परिवर्तन के विरोधी थे वे स्थाविर अथवा थेरवादी कहलाए। तो यहाँ पे तीनों कथन सच है, तो क्वेश्चन नंबर छः का विकल्प डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर सात है कि बौद्ध धर्म के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये सत्य और असत्य का जो वो है ध्यान रखिए, नहीं गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ पे पहला विकल्प है कि बौद्ध धर्म ईश्वरवादी है, तो गलत, बौद्ध धर्म ईश्वर ईश्वर को नहीं मानता। विकल्प भी है कि बौद्ध धर्म का पुनर्जन्म में विश्वास है, तो ऐसा नहीं है। और बौद्ध धर्म अनात्मावादी है, परंतु बाद में इसकी एक शाखा सामित्य ने आत्मा को माना है, ये भी कथन, ये भी कथन गलत है। तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा कि उपरोक्त सभी कथन असत्य हैं, तो विकल्प डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर। और क्वेश्चन नंबर आठ की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर आठ है कि यह कथन किसका है कि मैं जीवन का सर्वश्रेष्ठ लक्ष्य वह अवस्था मानता हूँ जिसमें न वृद्धावस्था का डर, न शोक, न जन्म, न मृत्यु और न चिंताएं हों। किनका कथन है? विकल्प है भगवान महावीर, गौतम बुद्ध, माखलीपुत्र घोषाल, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प हो जाएगा B Gautam Buddha. Question number नौ की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर नौ है कि यह कथन अपने शिष्यों से किसने कहा कि सभी देशों में जाओ और धर्म के संदेश को प्रत्येक व्यक्ति तक पहुंचाओ और कहो कि इस धर्म में छोटे बड़े और धनवान तथा निर्धन का कोई प्रश्न नहीं है। बौद्ध धर्म सभी जातियों के लिए खुला है, सभी जातियों के लोग इसमें भी इसमें इसी प्रकार आकर मिल सकते हैं जिस प्रकार नदियां समुद्र में आकर मिल जाती हैं। विकल्प हैं कृष्ण, महावीर, बुद्ध, आनंद। तो सही विकल्प हो जाएगा सी बुद्ध।
अब बात कर लें क्वेश्चन नंबर दस की, तो क्वेश्चन नंबर दस है कि मृत्यु से पूर्व यह कथन किसका है कि सभी सांघातिक वस्तुओं का विनाश होता है, अपनी मुक्ति के लिए उत्साहपूर्वक प्रयास करो। विकल्प है महावीर, बुद्ध, अश्वघोष या फिर कमलशील। तो सही विकल्प हो जाएगा बी गौतम बुद्ध या महात्मा बुद्ध, या सिर्फ बुद्ध लिखा है तो भी चलेगा, बुद्ध। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि निम्नलिखित में से किस बोधिसत्व का कार्य बुद्धि को प्रखर करना है? मंजूश्री, अमिताभ, मैत्रेय या फिर वज्रपाणि। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए मंजूपाणि। अब चलते हैं शैव संप्रदाय की तरफ या शैव धर्म की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर बारह है कि किसने शिव के लिए डायनोसिस शब्द का उल्लेख किया है? ह्वेनसांग ने, मेगस्थनीज ने, फाहियान ने या फिर मा त्विन ला ने। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी मेगस्थनीज ने। और क्वेश्चन नंबर तेरह की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर तेरह है कि निम्न में से किसमें शिव का एक नाम महादेव मिलता है? ऋग्वेद में, श्वेताश्वतर उपनिषद में, अथर्ववेद में या फिर उपरोक्त बी और सी दोनों में। तो यहाँ पे सही हो जाएगा विकल्प डी, बी और सी दोनों में। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्न में से किसमें शिव के दस हज़ार नाम मिलते हैं? शतपथ ब्राह्मण में, अथर्ववेद में, अनुशासन पर्व में या फिर वायु पुराण में। तो सही विकल्प हो जाएगा सी अनुशासन पर्व में। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि लिंग पूजा का प्रथम स्पष्ट उल्लेख किसमें है? वायु पुराण में, शतपथ पुराण, शतपथ ब्राह्मण में, तैत्तिरीय संहिता में या फिर मत्स्य पुराण में। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी मत्स्य पुराण। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर सोलह है कि किस पुराण में शैव मत के चार संप्रदायों का उल्लेख है? मत्स्य पुराण में, वायु पुराण में, गरुड़ पुराण में या फिर वामन पुराण में। तो सही विकल्प हो जाएगा डी वामन पुराण। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि किस संप्रदाय के तीन अंग पति यानी स्वामी, पशु यानी आत्मा तथा पास हैं? कालामुख, लिंगायत, कश्मीरी शैव या फिर पाशुपत। तो सही विकल्प हो जाएगा डी पाशुपत। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर अठारह है कि किस संप्रदाय के पुरोहित को जंगम कहा जाता है? कापालिक, पाशुपत, लिंगायत या फिर कश्मीरी शैव। तो सही विकल्प हो जाएगा सी लिंगायत। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि किस संप्रदाय को त्रिक, स्पंद एवं प्रत्यभिज्ञा के नाम से भी जाना जाता है? कापालिक, कालामुख, कश्मीरी शैव या फिर पाशुपत। तो सही विकल्प हो जाएगा सी कश्मीर कश्मीरी शैव। और क्वेश्चन नंबर बीस की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर बीस है कि निम्नलिखित में से कौन लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक हैं? रेणुक, दारुक या फिर अल्लभ प्रभु या उपरोक्त सभी। तो सही विकल्प हो जाएगा सी अल्लभ प्रभु। और क्वेश्चन नंबर 21 की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर 21 है कि निम्नलिखित में से शिव की पांच शक्तियों में कौन शामिल है? चित्त, ज्ञान, क्रिया या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे विकल्प हो जाएगा सही डी विकल्प की उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 22 की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर 22 है कि कश्मीरी शैव संप्रदाय की कौन सी शाखा है? स्पंद शास्त्र है, आगम शास्त्र है या फिर प्रत्यभिज्ञा शास्त्र है या उपरोक्त सभी। तो सही विकल्प हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। और क्वेश्चन नंबर 23 की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर 23 है कि शिव के चार अंगों में कौन सा शामिल है? मंत्र, महेश्वर, मुक्त या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। अब क्वेश्चन नंबर चौ-, चौबीस की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर 24 है कि शैव धर्म के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? कथन एक है कि महाभारत के अनुशासन पर्व में भी लिंग पूजा का उल्लेख है। और बी विकल्प है कि केन उपनिषद में हिमालय की पुत्री उमा हेमवती का उल्लेख है। और विकल्प सी है कि हुविष्क की मुद्रा पर शिवलिंग का अंकन है। और विकल्प डी है कि उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सभी कथन सही हैं, तो यहाँ पे विकल्प डी हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 24 का सही विकल्प डी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 25 की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर 25 है कि शिव के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? कि वायु विकल्प ए है कि वायु पुराण में शिव को देवों का देव महा कहा, महादेव कहा गया है। और विकल्प बी है कि शक शासक मौर्य के सिक्कों पर त्रिशूलधारी शिव का अंकन है। और, और सी है कि हुविष्क, हुविष्क की मुद्रा पर शिवलिंग का अंकन है या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सभी कथन सही है तो विकल्प डी हो जाएगा। थोड़ी सी ध्यान दीजिएगा, मैंने 324 मतलब जो 24 नंबर क्वेश्चन है उसमें थोड़ी सी एक पॉइंट मिस कर दिया, नीचे वाले का उसमें पढ़ दिया था, तो थोड़ी ध्यान दे दीजिएगा आप इस चीज़ को, है ना। अब बात करते हैं तो 25 का सही विकल्प डी हो जाएगा और 24 का भी विकल्प डी सही है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की। तो क्वेश्चन नंबर 26 है कि कापालिक संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? विकल्प ए है कि कापालिक संप्रदाय का उल्लेख भवभूति के मालती माधव में मिलता है, यह एक वाम मार्गी संप्रदाय है। विकल्प बी है कि इस संप्रदाय में इष्ट देव भैरव को सुरा और नरबलि का नैवेद्य चढ़ाया जाता है। और सी है कि श्रीशैला इस संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है। और विकल्प डी है कि उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर 26 में जो विकल्प हैं तीनों विकल्प सही हैं, तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा कि उपरोक्त सभी। अब क्वेश्चन नंबर 27 की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर 27 है कि नाथपंथ संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है?
तो विकल्प ए है कि इस संप्रदाय की स्थापना दसवीं शताब्दी में मत्स्येंद्रनाथ अथवा मच्छंदरनाथ ने की, और बी विकल्प है कि इस संप्रदाय में शिव को आदिनाथ मानते हुए नौ नाथों को दिव्य पुरुष के रूप में मान्यता प्रदान की गई है, और विकल्प सी है कि इस सिद्धांत के अनुसार शिव का नाम अकु है तथा उसकी शक्ति का नाम कुल है, और विकल्प डी है कि इसमें ज्ञान तथा ध्यान को परम ब्रह्मा की प्राप्ति का प्रधान आधार माना गया है। तो इस पे सही विकल्प डी हो जाएगा, ये कथन सत्य नहीं है। अब चलते हैं शाक्त संप्रदाय पर थोड़ी सवाल देख लें। तो पहला सवाल है अट्ठाईस नंबर कि शाक्त उपासना कब अपने चरम उत्कर्ष पर थी? मौर्य काल में, गुप्त काल में, कुषाण काल में या फिर इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी, गुप्त काल में। और क्वेश्चन नंबर उनतीस की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा शक्ति उपासना का प्रमुख केंद्र है? कश्मीर, कांची, असम स्थित कामाख्या या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की। तो क्वेश्चन नंबर तीस है कि निम्नलिखित में से किसने विराट पर्व में देवी को विंध्यवासिनी, महिषा महिषासुर मर्दिनी, यशोदा के गर्भ से उत्पन्न नारायण की परम प्रिया तथा कृष्ण की बहन के बहन कहकर उनकी स्तुति की है? अर्जुन ने, भीम ने, युधिष्ठिर ने या फिर नकुल ने? तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, युधिष्ठिर। अब आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि निम्नलिखित में से कौन पंचमकार की उपासना करते हैं जिसमें मद्य, मांस, मत्स्य, मुद्रा एवं मैथुन भी शामिल है? समयाचारु, पंचायतन पूजा, कौल मार्गी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, कौल मार्गी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि कुंडलिनी नामक रहस्यमय शक्ति का अत्यधिक महत्व किसमें है? शैव संप्रदाय में, शाक्त संप्रदाय में, आजीवक संप्रदाय में या फिर वैष्णव संप्रदाय में? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे बी, शाक्त संप्रदाय में। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस की। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस है किस पुराण में वर्णन है कि महिषासुर को मारने के लिए विष्णु, शिव, ब्रह्म, इंद्र, वरुण, सूर्य जैसे देवताओं के मुख से निकले तेज से देवी के रूप में शक्ति का उद्भव हुआ? वायु पुराण में, गरुड़ पुराण में या फिर मार्कंडेय पुराण में या शिव पुराण में? तो सही विकल्प हो जाएगा सी, मार्कंडेय पुराण में। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि चौंसठ योगिनी मंदिर कहाँ है जो कि नौ सौ ईस्वी से नौ सौ से ग्यारह सौ ईस्वी के मध्य निर्मित है और इसमें शक्ति की चौवालीस प्रतिमाएं हैं। गुना, शिवपुरी, इंदौर या फिर जबलपुर। तो सही विकल्प है जबलपुर, डी विकल्प। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि शाक्त संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? विकल्प ये है कि ऋग्वेद के दसवें मंडल का एक पूरा सूक्त अर्थात देवी सूक्त शक्ति की उपासना से संबद्ध है। और विकल्प बी है कि महाभारत के भीष्म पर्व में वर्णित है कि कृष्ण की सलाह पर अर्जुन ने युद्ध में विजय हेतु देवी की शक्ति के रूप में उपासना की थी। और विकल्प सी है कि मार्कंडेय पुराण में शक्ति के तीनों रूपों जिसमें महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती का वर्णन है। या फिर डी विकल्प उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे तीनों विकल्प सही हैं, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि शाक्त धर्म के विषय में कौन से कथन सत्य हैं? विकल्प ए है कि कपिलावर्ण, काली और सिंहवासिनी देवी के प्रचंड रूप की पूजा कापालिक और कालामुख जैसे घोरपंथी संप्रदाय करते हैं। और बी विकल्प है पंचायतन पूजा के अंतर्गत शिव, विष्णु, शक्ति, सूर्य और गणेश की पूजा का विधान है। और सी है कि कल्हण की राजतरंगिणी के अनुसार शारदा देवी का दर्शन करने के लिए गौड़ नरेश के अनुयायी कश्मीर आए थे। और विकल्प डी है कि ये सभी। तो तीनों कथन सही हैं, इसलिए यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की तरफ।
सैंतीस है कि शाक्त धर्म के विषय में कौन से कथन सत्य हैं? तो चार कथन हैं यहाँ पे और तीनों कथन सही हैं, तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा। अब बात कर लें क्वेश्चन नंबर अड़तीस का। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि शाक्त संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पे चार विकल्प हैं ए बी सी डी, और ये पूछ रहा है कि शाक्त संप्रदाय के संदर्भ में कौन से कथन या कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो तीनों कथन असत्य है, यहाँ पे विकल्प डी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि सूर्य की सबसे प्राचीन मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है, जो तीसरी सदी ईस्वी पूर्व की है। यह मूर्ति मानव रूप में है। कानपुर, सांची, अमरावती या फिर भरहुत। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी, भरहुत से प्राप्त हुई है। और क्वेश्चन नंबर चालीस की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर चालीस है कि उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में माडास्यात नामक बस्ती में सूर्य का एक मंदिर था? मेरठ, अलीगढ़, बुलंदशहर या फिर बनारस। तो सही विकल्प हो जाएगा सी, बुलंदशहर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि सूर्य का कौन सा नाम अभिलेखों में मिलता है? विकल्प ए है कोणार्क, बी है वरुण स्वामी, सी है मार्तंड और डी है उपरोक्त सभी। तो ये तीनों नाम मिलते हैं, तो सही विकल्प हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। अब बात कर लें क्वेश्चन नंबर बयालीस। क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि कोणार्क का सूर्य मंदिर किस शताब्दी का है? ग्यारहवीं सदी, बारहवीं सदी, तेरहवीं सदी या फिर चौदहवीं सदी। तो सही विकल्प हो जाएगा सी तेरहवीं सदी, 1250 के लगभग इसको बनाया गया था, तो तेरहवीं सदी, तो सही विकल्प सी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तिरालीस। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है कि सूर्य उपासना के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। पहला है कि सूर्य उपासना वैदिक काल से विद्यमान है। उस समय सूर्य की पांच रूपों में पूजा होती थी। सूर्य के वास्तविक रूप में, सविता के रूप में, विष्णु के रूप में, पूषण के रूप में एवं मित्र के रूप में। विकल्प बी है कि सूर्य की प्रतिमाएं कुषाण काल से बननी आरंभ हो गई थी और मथुरा से इसी तरह की एक सूर्य प्रतिमा मिली है जिसमें उसको कोट पैंट तथा जूते जूता पहने हुए प्रदर्शित किया गया है। और भविष्य पुराण के अनुसार कृष्ण और जाम्बवती के पुत्र सांब ने सिंध में चंद्रभागा के तट पर सूर्य का एक मंदिर बनवाया था। तो यहाँ पे तीनों कथन सही है, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर चवालीस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चवालीस है, गणपति को किस वेद में महाहस्ती कहा गया है? ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, सामवेद में या फिर अथर्ववेद में? तो सही विकल्प हो जाएगा ए, ऋग्वेद में। और क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है कि तैत्तिरीय आरण्यक में गणपति को क्या कहा गया है? एक दंत, वक्रतुंड, दंती या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सही विकल्प है डी, सभी कहे गए हैं इनको। और अब बात कर लेते हैं नास्तिक संप्रदाय की। तो पहला क्वेश्चन है यानी कि क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि कौन अक्रियावाद, अक्रियावाद अथवा अकर्म के प्रचारक थे जिन्होंने यह मत रखा कि मनुष्य के अच्छे या बुरे कर्मों का कोई फल नहीं होता है। विकल्प है माखलीपुत्र गोशाल, पूरण कश्यप, संजय वेट वेलटपुत और अजीत केश कंबलिन। तो सही विकल्प हो जाएगा पूरन कश्यप यानी कि विकल्प बी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का। तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि किनका मत था कि मृत्यु के बाद सब कुछ नष्ट हो जाता है? निगंठनाथ पुत्र। तो विकल्प ए है कि निगंठनाथ पुत्र और पकुधकच्चायन और संजय वेट्टलपुत्र, और विकल्प डी है अजीत केश कंबलिन, अजीत केश कंबलिन। तो सैंतालीस का सही विकल्प हो जाएगा डी, अजित केश कंबलिन। इनका मत था कि मृत्यु के बाद सब कुछ नष्ट हो जाता है। और क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है कि किस मत में मनुष्य को जीवन में घोर स्वार्थी बनने का उपदेश दिया गया है?
पुब्बेकतवाद में, अहेतुवाद में, उच्छेदवाद में या फिर खत्तविज्जवाद में। तो सही विकल्प हो जाएगा डी, खत्तविज्जवाद में मनुष्य को जीवन में घोर स्वार्थी बनने का उपदेश दिया गया है। क्वेश्चन नंबर उनचास की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर उनचास है कि कौन सा मत सांसारिक वस्तुओं की उत्पत्ति का कोई भी मत स्वीकार नहीं करता? पुब्बेकतवाद, उच्छेदवाद या फिर अहेतुवाद या फिर नित्यवाद। तो सही विकल्प हो जाएगा सी, अहेतुवाद। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पचास की। तो क्वेश्चन नंबर पचास है कि किसने सात तत्वों को नित्य नित्य बताया? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, सुख, दुख और आत्मा। अजीत केशकंबलिन, संजय विठ्ठलपुत्र, मक्खलिपुत्र गोसाल या फिर पकुधकच्चायन में। तो सही विकल्प हो जाएगा डी, पकुधकच्चायन। और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन की। तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन है कि किस मत के अनुसार वर्तमान जीवन के सुख दुख उसके पूर्व जन्मों के कर्मों के परिणाम होते हैं? विकल्प हैं अहेतुवाद, उच्छेदवाद, पुब्बेकतवाद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प हो जाएगा सी, पुब्बेकतवाद। क्वेश्चन नंबर बावन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर बावन है कि आजीवक संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है जिसकी स्थापना मक्खलिपुत्र घोषाल ने की थी? पहला विकल्प ए कि मनुष्य के जीवन पर उसके कर्मों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बी है घोषाल ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते थे तथा जीव और पदार्थ को अलग अलग तत्व मानते थे। सी इनका मत नियतिवाद कहलाता है। उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे तीनों कथन सही हैं, इसलिए इसका बावन नंबर क्वेश्चन का विकल्प डी सही आंसर हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन है कि इनमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? विकल्प है अजीत केशकंबलिन, तो इनके जो द्वारा दिया गया था वाद उच्छेदवादी, और बी पकुधकच्चायन नित्यवादी और संजय विठ्ठलपुत्र संदेहवादी। तो बताना कि इनमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो यहाँ पे सभी युग्म सही सुमेलित हैं। अब चलते हैं भागवत संप्रदाय या भागवत धर्म की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चौवन है कि दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हेलियोडोरस ने वासुदेव के सम्मान में गरुड़ स्तंभ का निर्माण कहाँ कराया था? उरुवेला, द्वारिका, बेसनगर या विदिशा या फिर विकल्प डी कन्नौज। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी बेसनगर या विदिशा। और क्वेश्चन नंबर पचपन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर पचपन है कि होली हेलियोडोरस यूनान के शासक एंटी एंटीऑल्किड्स का राजदूत था और वह किस शासक के दरबार में आया था?
पुष्यमित्र शुंग, वासुदेव देव और अग्नि, अग्निमित्र शुंग या फिर भागभद्र। तो सही विकल्प हो जाएगा इसका डी भागभद्र। और क्वेश्चन नंबर छप्पन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर छप्पन है कि निम्नलिखित में से कौन भागवत संप्रदाय को जन्म देते हैं? विष्णु, नारायण, वासुदेव कृष्ण या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर संतावन की। तो क्वेश्चन नंबर संतावन है कि मिहिर भोज द्वारा विष्णु की तुलना किससे की गई है? हेराक्लीज, ऋषिकेश ऋषिकेश, प्रद्युम्न या फिर अनिरुद्ध। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी ऋषिकेश। और क्वेश्चन नंबर अंठावन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर अंठावन है कि अमर कोश एवं गीत गोविंद में विष्णु के कितने अवतारों का उल्लेख मिलता है? दस, बीस, सैंतीस या फिर उनतालीस। तो सही विकल्प हो जाएगा डी उनतालीस, थर्टी नाइन। और क्वेश्चन नंबर उनसठ या फिफ्टी नाइन की बात कर लें तो यह है कि निम्नलिखित में से कौन चांडाल कन्या थी? देवकी, जाम्बवती, रुक्मणी या फिर रोहिणी। तो सही विकल्प हो जाएगा बी जाम्बवती। और क्वेश्चन नंबर साठ की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर साठ है कि भक्ति का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? केन उपनिषद में, छांदोग्य उपनिषद में, कठोपनिषद में या फिर श्वेताश्वतर उपनिषद में? तो सही विकल्प हो जाएगा डी श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है। और कृष्ण प्रश्न नंबर इकसठ की बात कर लें तो इकसठ में है कि कृष्ण की तुलना किसने हेराक्लीज से की है? ह्वेनसांग ने, मेगस्थनीज ने, इत्सिंग ने या फिर फाहियान ने? तो सही विकल्प हो जाएगा बी मेगस्थनीज ने। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ की। तो क्वेश्चन नंबर बासठ है कि निम्नलिखित में से कौन अलवार संत था? पोईगई, पूडम, कुलशेखर या फिर उपरोक्त सभी। तो सही विकल्प हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है कि भागवत धर्म से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? तो विकल्प ए है कि वराह अवतार की सबसे महत्वपूर्ण मूर्ति उदयगिरी की गुफा की दीवार पर है, जिसमें पृथ्वी की रक्षा करते हुए दांत पर दिखाया गया है। और बी है कि पूर्वी चालुक्य, जिसे इन्हें कि वेंगी चालुक्य कहा जाता था, का राज चिन्ह गरुड़ था और उनके अधिकांश अभिलेखों का प्रारंभ वराह की वंदना से होता था। और विकल्प सी है कि ग्यारहवीं सदी में अलबरूनी ने ईशानेश्वर के चक्र स्वामी का उल्लेख किया है। और विकल्प डी है कि उपरोक्त सभी। तो इसका सही मतलब सभी विकल्प सही है, तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा कि उपरोक्त सभी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कि राक्षस हिरण हिरण्याक्ष ने एक बार पुनः पृथ्वी को विश्व सिंधु के तल में फेंक दिया। विष्णु ने एक बृहदाकार वराह का रूप धारण किया, राक्षस का वध किया और अपने दांत पर पृथ्वी को उठा लिया। यह विष्णु के किस अवतार से संबंध है?
मत्स्य अवतार, कूर्म अवतार या फिर वाराह अवतार या फिर नरसिंह अवतार। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, वाराह अवतार। और क्वेश्चन नंबर पैंसठ की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि भागवत धर्म के विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ये है कि गुप्त काल में वराह मिहिर ने बृहत संहिता में भागवत धर्म का उल्लेख किया है। और बी विकल्प है कि स्कंद गुप्त के भीतरी अभिलेखों में सारंगिन या कृष्ण की पूजा के लिए कुछ गाँवों को दान में दिए जाने का उल्लेख है। और विकल्प सी है कि स्कंद गुप्त का जूनागढ़ अभिलेख भगवान विष्णु की स्तुति से प्रारंभ होता है। और चौथा विकल्प है यानी कि डी उपरोक्त सभी। तो हमको बताना है इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पे क्या है कि तीनों कथन सत्य हैं, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर छाछठ है कि पांचरात्र सिद्धांत के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो ये कथन पढ़िए और यहाँ पे सभी कथन सत्य हैं, तो विकल्प डी सही हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ की। तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि भागवत संप्रदाय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? चार कथन दिए हुए हैं यहाँ पे, इनको पढ़िए और ये चारों कथन सत्य हैं, तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर अड़सठ है कि कृष्ण के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे भी चारों कथन सत्य हैं, यानी कि विकल्प डी सही हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनहत्तर। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है कि वैष्णव धर्म के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो सही विकल्प हो जाएगा डी, क्योंकि तीनों विकल्प सही हैं, यानी कि उपरोक्त सभी। और क्वेश्चन नंबर सत्तर की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सत्तर है, सेवेंटी है कि कृष्ण के विषय में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे चार कथन दिए हुए हैं, जिसमें तीनों कथन सही हैं, इसलिए विकल्प डी हो जाएगा सही की उपरोक्त सभी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकहत्तर की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है कि भागवत धर्म के विकास से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? तो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का सभी कथन सही है, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि जो विदेशी आक्रमण हुए हैं प्राचीन भारत में उस पर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ईरानी आक्रमण से या फारसी फारसी आक्रमण शुरुआत करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि भारत पर सबसे प्रथम ईरानी आक्रमणकारी कौन था? साइरस, डोरियस, जर्कसीज जरक्सीज या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प हो जाएगा ए, साइरस।
अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तिहत्तर की। तो क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि किसके वर्णन से ज्ञात होता है कि साइरस ने कपिसा नगर को ध्वस्त किया था? मेगास्थनीज, नियार्कस, प्लिनी या फिर स्ट्राबो। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, प्लिनी। और क्वेश्चन नंबर चौहत्तर की बात कर लें तो चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि किसका मत है कि अष्टक तथा अश्वक नामक जातियों ने साइरस की अधीनता स्वीकार की? नियार्कस, प्लिनी, एरियन या फिर स्ट्राबो। तो सही विकल्प हो जाएगा सी, एरियन। और क्वेश्चन नंबर पचहत्तर की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है कि साइरस का काल था, यानी साइरस का समय क्या था? 500 से 400 ईसा पूर्व, 550 से पाँच सौ उनतीस ईसा पूर्व, 480 से 450 ईसा पूर्व या फिर 450 से 420 ईसा पूर्व। तो सही विकल्प है यहाँ पे बी, 550 से पाँच सौ उनतीस ईसा पूर्व। अब क्वेश्चन नंबर छिहत्तर की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है कि भारत दारा के साम्राज्य का कौन सा प्रांत था? सत्रहवां, अठारहवां, उन्नीसवां या फिर बीसवां। तो सही विकल्प हो जाएगा डी, बीसवां। और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है कि फारसी शासक दारा प्रथम के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? विकल्प ए है कि दारा के शासनकाल के तीन अभिलेखों जिसमें बेहिस्तून, पर्सिपोलिस तथा नक्शे रुस्तम से भारत पारसिक संबंध के विषय में महत्वपूर्ण सूचना मिलती है। और बी विकल्प है कि बेहिस्तून अभिलेखों में उसके साम्राज्य के तेईस प्रांतों का उल्लेख है। और विकल्प सी है कि सगु सतगु सप्त सिंधु तथा गदर गंधार के प्रदेश जिनका उल्लेख बेहिस्तून अभिलेख में हुआ है, साइरस के समय से ही पारसी साम्राज्य के अंग थे। और विकल्प डी है कि उपरोक्त सभी। हमको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पे तीनों कथन सत्य हैं, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठहत्तर की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है कि किसने भारतीय सेना का वर्णन इस प्रकार किया है? सूती वस्त्र पहने हुए भारतीय योद्धा बैंत के धनुष और बैंत के बार उठाए थे, बाणों की नोक लोहे की थी। प्लेटो, अरस्तु, प्लिनी, हेरोडोट्स। तो सही विकल्प हो जाएगा डी, हेरोडोट्स। और क्वेश्चन नंबर उन्यासी की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर उन्यासी है कि भारत पर ईरानी आक्रमण का कौन सा प्रभाव पड़ा? चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है कि फारसी लेखकों ने भारत अरेमिक ढंग की लेखन प्रणाली का प्रचलन किया, जिसका विकास अशोक के काल और उसके पश्चात खरोष्ठी लिपि के नाम से हुआ। और विकल्प बी है कि अशोक का पाटलिपुत्र का स्तंभों वाला विशाल भवन, उसके स्तंभों एवं शिलाओं पर उत्कीर्ण अभिलेख तथा स्तंभों का घंटा शीर्ष आदि शैलियाँ पारसिक देन हैं। और सी विकल्प है कि कुछ विद्वानों का अनुमान है कि चंद्रगुप्त के राज दरबार में केश सिंचन ईरानी सम्राटों की प्रथा के आधार पर आधार पर प्रचलित हुआ।
और विकल्प डी है कि उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सभी विकल्प सही हैं, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। अब चलते हैं सिकंदर का जो हमला था उसके ऊपर थोड़ी कुछ क्वेश्चन है उसको देख लें। तो पहला क्वेश्चन है, यानी कि अस्सीवां क्वेश्चन है कि हाइडेस्पीस का हाइडेस्पीस का युद्ध कब हुआ? 322 ईसा पूर्व, 323 ईसा पूर्व, 325 ईसा पूर्व या फिर 326 ईसा पूर्व। तो सही विकल्प हो जाएगा डी, 326 ईसा पूर्व में। और इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि सिकंदर ने झेलम के तट पर किस नगर की स्थापना की? विकल्प है पर्सिपोलिस, बुकफाला, निकया और डी है कि बी और सी दोनों। तो सही विकल्प है बुकफाला और निकया, यानी कि डी, बी और सी दोनों। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी। क्वेश्चन नंबर बयासी है कि कहाँ पहुंचकर सिकंदर की सेना ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया? रावी, व्यास, सतलज या फिर झेलम। तो सही विकल्प है बी, व्यास, है ना। क्वेश्चन नंबर तिरासी की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर तिरासी है कि सिकंदर को कब अपनी सेना को वापस लौटने का आदेश देना पड़ा? विकल्प ए है 324 ईसा पूर्व, बी है 325 ईसा पूर्व और सी है 326 ईसा पूर्व और डी है 327 ईसा पूर्व। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, 326 ईसा पूर्व में। और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौरासी की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर चौरासी है कि यह कथन सिकंदर के आक्रमण के संदर्भ में किसका है? भारत अपरिवर्तित रहा, युद्ध के घाव शीघ्र भर गए, जब धीर बैलों तथा उन्हीं के समान धीर यानी धीरज रखने वाले किसानों ने अपना परिश्रम प्रारंभ किया तो ध्वस्त खेत एक बार फिर लहलहा उठे। एरियन, स्ट्राबो, विंसेंट स्मिथ या फिर टेसियस। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, विंसेंट स्मिथ। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पचासी की। तो क्वेश्चन नंबर पचासी है कि हाइडेस्पीज युद्ध का युद्ध के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो विकल्प ए है कि हाइडेस्पीज का युद्ध सिकंदर और पुरु या पोरस के मध्य हुआ। बी है कि सिकंदर ने पोरस की सेना पर अकस्मात रात में आक्रमण किया। और सी है पोरस बहादुरी से लड़ा, घायल होकर बंदी बना दिया गया। और उपरोक्त सभी। तो ये क्या है, सभी कथन सही है, इसलिए विकल्प डी सही हो जाएगा। तो ये था भारत कुछ प्राचीन धार्मिक संप्रदाय और विदेशी प्राचीन भारत भारत में जो कुछ विदेशी हमला हुए भारत पर, उनके बारे में आधारित प्रश्न सेट। उम्मीद करता हूँ कि आपको तैयारी में ज़रूर मददगार होंगे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।